मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप एसबीआई में फिक्स डिपॉजिट किए हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, अगर आप उसे क्लोज करना चाहते हैं, इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगा। अगर आप बैंक में फिक्स डिपॉजिट कराए हैं तो उसका भी मैं आपको बताऊंगा कैसे आप क्लोज कर पाएंगे। फिक्स डिपॉजिट को क्लोज करने के लिए आप इस पेज पे आ जाएंगे। इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और यहाँ आने के बाद कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे यूज़र नेम इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड इंटर करेंगे। इसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं इस बॉक्स में आपको इंटर करना है। इसके बाद यहाँ पे लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद बैंक के तरफ से ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी को यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपका एसबीआई का नेट बैंकिंग ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका नाम यहाँ पे दिखाया जाएगा। फिक्स्ड डिपॉजिट को क्लोज करने के लिए थ्री लाइन पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको डिपॉजिट एंड इन्वेस्टमेंट वाले ऑप्शन पे आना है, इस पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिपॉजिट का एक ऑप्शन है, फिर से यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए फिर से आपको fixed deposit E T D R E S T D R, तो यहाँ पे फिर से आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे प्रोसीड का एक बटन मिलेगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करें। और क्लिक करने के बाद जो भी आप फिक्स्ड डिपॉजिट ओपन किए हैं तो यहाँ पे आपका दिखाया जाएगा। फिक्स्ड डिपॉजिट को क्लोज करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं तीसरे नंबर पे है क्लोज अकाउंट प्री मैच्योरली, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद जो भी आपका एफडी होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा एफडी है और उस एफडी का ये अकाउंट नंबर है। इसके बाद क्लोज करने के लिए प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। ऐसा करने के बाद इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे, एक कंफर्मेशन पेज आएगा और आपसे पूछा जाएगा रिमार्क में किस कारणवश आप एफडी को क्लोज करना चाहते हैं, तो आप सिर्फ लिख देंगे एफडी क्लोज। इसके बाद यहाँ पे कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। बैंक की तरफ से एक ओटीपी भेजा जाएगा आपके मोबाइल नंबर पे, यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। ओटीपी देने के बाद आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देंगे और ऐसा करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो है फिक्स डिपॉजिट क्लोज हो जाएगा। और जैसे ही क्लोज हो जाता है आपके खाते में तुरंत ही पैसा आ जाएगा। अब सवाल ये आता है, अगर आप ऑनलाइन फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो आप उसे ऑनलाइन ही क्लोज कर सकते हैं। अगर आप बैंक में जाके फिक्स डिपॉजिट को ओपन करते हैं उसका कोई भी सुविधा नहीं है ऑनलाइन क्लोज करने का, कोई भी ऐसा फीचर नहीं है जो कि आप ऑनलाइन क्लोज कर सकते हैं जो आप बैंक या ब्रांच में जाके फिक्स डिपॉजिट किए हैं। तो क्लोज करने के लिए आपको वापस ब्रांच में ही जाना पड़ेगा या बैंक में जाना पड़ेगा। आप जहां भी फिक्स डिपॉजिट ओपन किए हैं वहां पे आप जाके क्लोज करवा सकते हैं। कहने का ये अर्थ है जिस माध्यम से आप फिक्स्ड डिपॉजिट को ओपन किए हैं उसी माध्यम से आप क्लोज कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन किए हैं तो ऑनलाइन क्लोज कर सकते हैं। अगर आप बैंक के द्वारा फिक्स्ड डिपॉजिट ओपन किए हैं तो आप बैंक में ही जाके क्लोज कर सकते हैं, यानी कि online to online, offline to offline.
Fixed deposit को क्लोज करने के लिए समय से पहले कोई भी पेनल्टी, कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है। वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं।